आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हमें प्रश्न दिया है, क्षैतिज समतल के किसी बिंदु उसी समतल में स्थित एक टीले की चोटी का उन्नयन कोण theta है। उस बिंदु से phi के कोण पर टीले की चोटी की ओर के दूरी तय करने पर टीले का उन्नयन कोण alpha हो जाता है। सिद्ध कीजिए कि टीले की ऊंचाई k गुणे cos phi ऋण sin phi cot alpha बटे cot theta ऋण cot alpha है। देखिए, जिस तरह से हमें यह जो चित्र है इसमें दिया हुआ है, यहाँ पर B वह बिंदु है जिससे theta के कोण पे एक टीला बनता है। अब इसी बिंदु से अगर मैं phi कोण में के दूरी पे जाऊं तो उस बिंदु से इस टीले की जो उन्नयन कोण आती है वो कितनी होती है? alpha. ठीक है, चलिए तो हमें क्या बताना है, इस टीले की जो ऊंचाई है मतलब जो h है उसका मान क्या है, ये ये हमें किसका मान दिया है, h का मान दिया। चलिए इस प्रश्न को हम हल करते हैं। हल करने के लिए हम आते हैं सबसे पहले त्रिभुज ए बी सी में। टेन theta का मान क्या होगा यहाँ पर, आधार लंब बटे आधार, तो इसका लंब क्या है AC बटे बी सी। AC का मान है h और BC को मैं क्या लिख सकती हूँ, BF धन FC के रूप में। तो यहाँ पर मेरे पास h का मान क्या आ गया, BF धन FC गुणे tan theta. ये हुआ हमारे पास समीकरण एक। अगर मुझे BF और FC का मान मिल जाए तो यहाँ पर से मैं h का मान निकाल सकती हूँ। तो चलिए इसके लिए हम पहुंचते हैं त्रिभुज बी ई एफ में। यहाँ पर साइन phi का मान क्या हो जाएगा, लंब बटे कर्ण, तो इसका लंब है EF और कर्ण है क्या, BE। ठीक है, तो इसका मान क्या हो जाएगा, EF। देखिए EF जो है वो CD के बराबर है, EF बराबर CD बराबर क्या, X। तो यहाँ पर मैं इसको सीधा क्या लिख सकती हूँ, X बटे K। अब देखिए X जो है वो हमने माना है, तो मैं X को उन परिणामों के रूप में लिख सकती हूँ जो हमें प्रश्न में दिया है। तो यहाँ पर से x बराबर क्या हो जाएगा, k sin phi. ये हुआ हमारे पास दूसरा समीकरण। और इसी त्रिभुज में cos phi का मान क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण।
तो इसका आधार क्या है? बी एफ़ और कर्ण क्या है? के। तो यहाँ पर से मुझे बी एफ़ का मान क्या मिल गया? के कॉस फाई। ये है क्या समीकरण तीसरा। अब देखिए यहाँ पर मुझे समीकरण एक के लिए बी एफ़ का मान मिल गया है। अब निकालना क्या है? एफ़ सी के, एफ़ सी का मान, मतलब इसका मान। इसका मान निकालने के लिए हम पहुँचते हैं किसमें? त्रिभुज ए डी ई में, क्योंकि ई डी जो है वो एफ़ सी के बराबर है। तो अगर मैं ई डी का मान निकाल लेती हूँ तो वो किसके बराबर हो जाएगा? एफ़ सी के मान के बराबर। ठीक है, तो यहाँ पर चूँकि ई डी बराबर एफ़ सी, इसलिए हम त्रिभुज ए डी ई की ओर बढ़ते हैं। त्रिभुज ए डी ई में हमें क्या मिल जाएगा? टेन अल्फा। टेन अल्फा का मान हमारे पास में क्या आ जाएगा? यह है ए डी बटे डी ई, ए डी बटे डी ई, डी ई को मैं क्या लिख लूं? सीधा एफ सी लिख लूं, और ए डी का मान क्या है? एच ऋण एक्स बटे एफ सी। तो इसको मैं एक्स के मान को यहाँ पर रखूं तो क्या हो जाएगा? एच ऋण के साइन फाई बटे एफ सी। तो यहाँ पर से मुझे एफ सी का मान क्या मिल जाएगा? एच ऋण के साइन फाई बटे टेन अल्फा। ये हुआ क्या हमारे पास समीकरण चार। अब देखिए यहाँ से मुझे बी एफ का मान मिल गया, यहाँ से मुझे एफ सी का मान मिल गया। इन दोनों मानों को मैं यहाँ पर रख सकती हूँ तो मुझे किसका मान मिल जाएगा? ऊंचाई का। चलिए इसे हल करते हैं। H बराबर बी एफ का मान क्या है? K cos phi धन H ऋण के साइन फाई बटे टेन अल्फा और यहाँ पर पूरे के गुणे में टेन theta. ठीक है, ये वाला टेन theta को मैं इस तरफ ले आऊँगी तो ये क्या हो जाएगा? H बटे टेन theta बराबर के कॉस फाई धन h cot alpha ऋण के साइन phi cot alpha होगा। ठीक है, अब यहाँ पर से इसको मैं क्या लिख सकती हूँ? H cot theta ऋण h cot alpha बराबर के गुणे कॉस फाई ऋण साइन phi cot alpha. यहाँ पर से मैं h को उभयनिष्ठ करूँगी और ये वाले मान को इस तरफ लेके आऊँगी तो क्या हो जाएगा? के कॉस फाई ऋण साइन phi cot alpha और हर में मेरे पास यहाँ पर माना जाएगा कॉट theta ऋण कॉट alpha. और क्या हमें यही सिद्ध करना था? बिल्कुल हमें यही सिद्ध करना था जो हमने यहाँ पर सिद्ध कर दिया है। आशा करती हूँ आपको इस प्रश्न का हल व उत्तर दोनों समझ में आया है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।